नमस्ते, मैं हूं Sanjay Dixit और आप देख रहे हैं The Jaipur Dialogues. क्या तीसरा विश्व युद्ध सन्निकट है? Are we heading for the third world war? क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा ये जो Middle East है ये इसमें अस्थिर है और अस्थिरता का कारण जो है वो केवल एक देश है, उसका नाम है ईरान। और ईरान जो है वो आपको पता है कि वो मुल्लों द्वारा शासित होता है। वहाँ एक पूरी तरह से थियोक्रेटिक सरकार है। ईरान का यदि आप देखें कि वहाँ वैसे तो इलेक्शन होते हैं, लेकिन वो इलेक्शन केवल प्राइम मिनिस्टर का होता है। वहाँ एक सुप्रीम काउंसिल होती है और जो हेड ऑफ सुप्रीम काउंसिल होता है वो एक अयातुल्ला होता है, और जो अयातुल्ला होता है वो जो ईरानियन नेशनल गार्ड जो वहाँ की सबसे बड़ी मिलिट्री की यूनिट है उसका स्वामी होता है, उसका अधिकारी होता है। तो उसको जो है जनता के मत से कोई लेना देना नहीं है, वो सुप्रीम काउंसिल द्वारा इलेक्ट होता है। एक बार इलेक्ट होने के बाद ज़िंदगी भर रहता है। इसी तरह से अयातुल्ला खुमैनी था। तो जो थियोलॉजी है शिया मुसलमानों की वो भी लगभग उसी जैसी है। उनके यहाँ भी आखिरत आना बहुत ज़रूरी है और उनका 1400 साल से झगड़ा चल रहा है, झगड़ा चल रहा है सुन्नी मुसलमानों से। अभी इसीलिए आपके आप पर्शियन गल्फ देखेंगे तो ऊपर ईरान है नॉर्थ में और साउथ में आपके जो है वो <clears throat> south में कहें या उसके पश्चिम में कह लें, साउथ वेस्ट में वो सऊदी अरब है। सऊदी अरब जो है वो मक्का और मदीना का मालिक है। अब ये देखें कि ईरान ने सबसे पहले ये इज़राइल वाला तमाशा शुरू किया। इज़राइल वाला तमाशा शुरू किया तब तक तो ठीक था। अब कल परसों में इन्होंने यूएस के बेसिस को टारगेट किया, सीरिया में, इराक़ में, और जो इराक़ में जो कुर्द इलाका है कुर्दिस्तान वाला, वहाँ पे, यहाँ तक कि जॉर्डन में। तो अब आप क्या सोचते हैं कि यूएस चुपचाप बैठा रहता? बिल्कुल नहीं। तो यूएस ने पहले 23 ईरानियन टारगेट्स को लिया और उनके ऊपर हमले किए। 23 ईरानियन टारगेट्स वर हिट। और अब उन्होंने 36 हूसी, वैसे इसका जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो हाउसी है, लेकिन लोग हुती हुती ही कहते हैं, तो हम भी हुती ही चलते हैं, नहीं तो लोग समझेंगे नहीं कि किसकी बात कर रहे हैं। तो 36 हूती टारगेट्स को को हिट किया। अब ये क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि जैसा कि ईरान चाहता है, ईरान चाहता है कि पूरा का पूरा ये जो वॉर है ये एस्केलेट हो, ये फैले। इसके फैलने से अस्थिरता आए, अस्थिरता आने के साथ साथ चूँकि ईरान को उसका जो ऑयल है वो सैंक्शंस के कारण बेचने नहीं दिया जा रहा है, तो दूसरे देश भी अपना ऑयल ना बेच पाएँ, ऑयल की कीमतें बेतहाशा बढ़ जाएं। बेतहाशा बढ़ने के साथ साथ पूरे विश्व में एक प्रकार की इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाए। ये ईरान का सीधा सीधा टारगेट है। हालांकि ये सफल इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि पूरे विश्व विश्व में आर्थिक मंदी चल रही है। इसीलिए जब भारत में लोग कहते हैं कि भाई बताते हैं, जब आर्थिक विश्लेषण होता है और सात प्रतिशत ग्रोथ बताई जाती है तो definitely it becomes the brightest spot in the world कि पूरे दुनिया में सबसे अधिक ग्रोथ वाला, सबसे अधिक पोटेंशियल वाला जो जो देश है वो भारत है। उसको जाने दें। सवाल ये है कि क्या ईरान तीसरे विश्व युद्ध का कारक बन जाएगा? देखिए, आजकल के जो अलायंसेस होते हैं, आजकल जो अलायंसेस होते हैं, जो ट्रीटीज़ होती हैं, वो उस प्रकार की नहीं होती जैसे प्रथम विश्व युद्ध के समय हुआ करती थी। अब प्रथम विश्व युद्ध में सर्बिया और हंगरी के बीच का एक जो झगड़ा चल रहा था वो प्रथम विश्व युद्ध का कारक बना। आपको याद दिला दें कि <clears throat> आर्च बिशप फर्न आर्च ड्यूक फर्डिनांड का जो मैग्यार और या हंगरी बुडापेस्ट के जो हुआ करते थे, उनका सर्बिया में असैसिनेशन हुआ और चूँकि उसके बाद फिर हंगरी ने अपना युद्ध सर्बिया के साथ में घोषित कर दिया। उनकी जिनसे जिनसे ट्रीटीज़ थी वो सब एक तरफ हो गए, सर्बिया के जिससे जिससे ट्रीटीज़ थी वो एक तरफ हो गए और वो फिर प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ। और प्रथम विश्व युद्ध का कोई नतीजा नहीं निकला। नतीजा इसलिए भी नहीं निकला कि एक तरह की स्टेलमेट हो गई, लेकिन उससे फ्रांस और जर्मनी को बहुत नुकसान हुआ। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो कुछ भी हिसाब किताब हुआ वो अल्टीमेटली दूसरे विश्व युद्ध का कारक बना। दूसरे विश्व युद्ध के बाद में यूएस लेड जो वर्ल्ड ऑर्डर बना उससे बहुत सारी स्टेबिलिटी आई, लेकिन अब वो स्टेबिलिटी जो है वो इसलिए समाप्त होती जा रही है क्योंकि यूएस ने भी बहुत ज़्यादा दादागिरी कर ली और दादागिरी करके आर्थिक विश्व में कम से कम उसने जो है वो डॉलर को अपना एक रिजर्व करेंसी बना के सारे विश्व के रिसोर्सेज जो हैं वो अपने यहाँ सक इन करना आरंभ किए, जिसके कारण भी लोगों में असंतोष फैला। लेकिन जो इस्लामी रेवोल्यूशन ईरान में आया उन्नीस सौ उन्यासी में, और वो भी इस कारण आया क्योंकि जो शाह हुआ करते थे, शाह रज़ा पहलवी, उन वो यूएस के एलाई थे और यूएस ने उनको डिच कर दिया। यूएस डिच करने के लिए प्रसिद्ध है और यूएस के डिच करने के कारण जो ईरानियन क्रांति थी वो सफल हुई। उसके सफल होने के साथ ही जो पूरा का पूरा सुन्नी विश्व था, जहाँ पर ये सारे मोनार्क्स हुआ करते थे, राजशाही होती थी, आज भी है, और राजशाहियों के विरुद्ध विद्रोह आरंभ हुआ। लेकिन वहाँ पर अमेरिका ने पूरी सहायता की जो ईरान में नहीं की। और अब यहाँ से जो शिया सुन्नी वाली जो पुरानी फॉल्ट लाइन थी वो फिर से जागृत हो गई।
बाद में जब यूएस ने ईरान को थोड़ा बहुत ढील दी, तब स्टेबिलिटी आई। अब ट्रंप के आने के बाद, बाइडेन के बाद ईरान को फिर से सैंक्शंस में डाल दिया गया। तो अब ईरान कह रहा है कि ठीक है भाई, हम मरेंगे तो भैया तुमको भी साथ में लेके जाएंगे, हम तो डूबेंगे मगर तुमको भी यार ले डूबेंगे। अब उस नीति पे ईरान चल रहा है और उस नीति को आगे बढ़ाते हुए अपना जो उसका आइडियोलॉजिकल जो एक प्लेन है उसमें उसने इसराइल को टारगेट कर रखा है। इसराइल को टारगेट इसलिए कर रखा है क्योंकि जो इस्लामिक थियोलॉजी है वो कहती है कि भाई नंबर वन दुश्मन जो है वो हन, वो उनके जो है वो <clears throat> यहूद हैं, यहूदी उनके सबसे बड़े दुश्मन हैं। लिखा भी हुआ है, किताब में लिखा हुआ है, 5.82 देख लीजिए कुरान की, उसमें लिखा हुआ है कि भाई यहूद और मुशरिकीन जो है वो सबसे बड़े दुश्मन हैं मुसलमानों के। तो ये जो है चूँकि मुल्लों की सरकार है तो मुल्लों को केवल और केवल आखिरत के बाद यानी आफ्टर लाइफ से मतलब रहता है, उनको इस ज़िंदगी में कोई रुचि नहीं है, तो बस उसके ऊपर वो पूरी तरह से लगे हुए हैं। उन्होंने पहले यानी कि लेबनान में वहाँ पर अपने हिजबुल्लाह नाम का एक वहाँ आतंकी संगठन खड़ा किया और हमास को पूरी तरह से लैस किया। अब हमास का जो अक्टूबर सत्रह सात अक्टूबर वाला जो हमास का जो आक्रमण था इसराइल के ऊपर, उसकी सारी प्लानिंग ईरान में हुई, सबको पता है। और वहाँ से हम ये कह सकते हैं कि वो तीसरे विश्व युद्ध का जो बीजारोपण है वो वहाँ से हो गया, क्योंकि अब पूरी तरह से विभाजित हो चुकी है इस्लामी दुनिया भी। इसलिए तीसरे विश्व युद्ध का खतरा बढ़ता चला जा रहा है। ईरान मान नहीं रहा है, लगातार कोई न कोई उकसाने वाली कार्रवाई करता रहता है। अभी देखिए कुछ दिनों पहले और कुछ नहीं हुआ तो पाकिस्तान के ऊपर ही आक्रमण कर दिया। एक तरफ पाकिस्तान के ऊपर आक्रमण कर रहा है अपनी पूर्वी सीमा पर, और पश्चिमी सीमा पर जो उसके अन्य देश हैं, यानी इराक़ है, इराक़ में अमेरिकन बेसेस हैं, इराक़ के कुर्दिस्तान में अमेरिकन बेसेस हैं, जॉर्डन में अमेरिकन बेसेस हैं। कतर पे अभी तक नहीं किया है क्योंकि कतर में मिडिल ईस्ट का सबसे बड़ा अमेरिकन बेस है। उनकी जो सेंट्रल कमांड है वो कतर से चलती है। और कतर और ईरान में संबंध बताए जाते हैं और कतर भी उसी लाइन पे चलता रहता है कि किसी तरह से पूरे विश्व में इस्लाम को फैलाकर और आखिरत की ओर चला जाए।
कतर को इसीलिए आपको ध्यान होगा कि जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है, उसकी जो कंट्रीज़ हैं, उन्होंने काफ़ी दिनों तक उसका बायकॉट करके रखा था। लेकिन ईरान की सहायता से और यूएस की सहायता से वो उसको बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होने पाया और अंततः फिर इनमें आपस में समझौता हो गया। उधर सारे लोग जो हैं इस कारण से यूक्रेन वाला युद्ध गए हैं भूल, क्योंकि यूक्रेन में अब ये निश्चित हो गया है कि रूस जीतेगा। तो उधर रूस जीतेगा, रूस का इंटरेस्ट इसमें है कि वो पूरे के पूरे इंटरनेशनल ऑर्डर को बदले। भारत आराम से मज़े ले रहा है, क्योंकि जब बाकी लोग आपस में झगड़ा करते हैं तो जो तीसरा आदमी जो न्यूट्रल होता है उसकी प्रगति होती है, वही हम यहाँ देख रहे हैं। तो यदि तीसरा विश्व युद्ध होता भी है तो उसमें भारत के फंसने का कोई ख़तरा मैं नहीं देख रहा हूँ। तीसरा विश्व युद्ध होगा तो अब Middle East से ही होगा, यूक्रेन वाला जो फ्रंट है वो शिथिल पड़ चुका है। होने दीजिए तीसरा विश्व युद्ध। भारत जिस प्रकार की नीतियाँ इस समय अपना रहा है तो तीसरे विश्व युद्ध के बाद भारत, मुझे ऐसा लगता है कि विश्व की सर्वश्रेष्ठ, सर्वोत्तम, सर्वोच्च शक्ति बनकर उभरेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।